वीडियो में हम लोग class 7 sanskrit का chapter 10 पढ़ेंगे जिसका नाम है dincharya. तो इस वीडियो में हम लोग इस चैप्टर के A to Z question answer solve करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये रहा question answer. तो सबसे पहले हम लोग सॉल्व करेंगे अभ्यास, ठीक है। सबसे पहले हम लोग सॉल्व करेंगे अभ्यास। तो मौखिका है यानी मुंह से बोलकर जवाब देना। पहला है अधोलिखित पदानाम उच्चारणम कुरुत, नीचे लिखे गए पदों का उच्चारण करिए, ठीक है, उच्चारण करिए या उच्चारण करें। तो चलिए आप सबके लिए उच्चारण करते हैं। आहारः मानव जीवनम पूर्वमेव बुद्धि कार्याणि सौख्यम मध्याह्ने ग्रहणीयम व्यंजनम दीर्घ जीवनम। तो इसी तरह आपको उच्चारण करके बताना है, तो आप भी उच्चारण कीजिएगा। 2 है निम्नलिखित पदानाम अर्थम वदत, नीचे लिखे गए पदों का अर्थ बोलिए। वदत मीन्स होता है बोलिए, तो अर्थ बोलना तो इतना सारा का तो ये आप याद कर लीजिएगा। देखिए विहार, विहार मीन्स होता है घूमना, उभय मीन्स दोनों, यथाकालम यानी समय पर, संपूर्णम यानी पूरे, ठीक है, पूरे या पूरा, हितकरम हितकारी, हितकारी यानी क्या लाभकारी, दंतानाम यानी दांतों का, व्यंजनम यानी सब्जी, ठीक है, व्यंजनम में सब्जी या पकवान, अल्पाहार यानी नाश्ता, नित्यम यानी निश्चित, ठीक है। 3 है निम्नलिखितस्य पदस्य पाठम कुरुत, नीचे लिखे गए पद का पाठ करें, यानी आपको बस पढ़ना है, ठीक है। तो आपको पढ़ के दिखाते हैं, आप भी पढ़िएगा। युक्ताहार विहाराभ्याम नित्यम दीर्घ जीवनम। आगे है मिथ्याहार विहाराभ्याम स्वास्थ्यम चाल्प जीवनम। तो ये आप खुद कीजिएगा, आपको करके सुना दिए तो आप भी कीजिएगा। नेक्स्ट है लिखित, ठीक है, लिखित अधोलिखितानाम प्रश्नानाम उत्तरम एक पदेन लिखत। तो बोला जा रहा है नीचे लिखे गए प्रश्नों का उत्तर एक पद में लिखें, ठीक है, एक पद में लिखें। तो आगे है क किसाम पालनेन मानव जीवनम सुखमयम भवति, किसके पालन करने से मानव जीवन सुखी होता है? तो किसके पालन करने से? आहार विहार के पालन करने से। तो उत्तर होगा आहार विहारा नाम। ख है सामान्यतः प्रातः काले कदा जागरणम, ठीक है, जागरणम उचितम। बोला गया सामान्यतः सुबह में कब जागना उचित है? तो सूर्योदय से पहले ही, ठीक है, सूर्योदय से पहले ही जागना उचित है। तो उत्तर लिखेंगे सूर्योदयात पूर्व, पूर्वमेव, पूर्वमेव, पूर्वमेव मीन्स क्या? पहले ही। ग है स्नान आदि नित्य कर्मम कदा कर्तव्यम। ठीक है, स्नान आदि नित्य क्रिया कब करना चाहिए? नित्य क्रिया यानी जो काम डेली करते हैं, तो स्नान आदि नित्य क्रिया कब करना चाहिए? तो सुबह में। तो उत्तर लिखेंगे प्रातः काले। घ है रात्रो यथा समयम किम करणीयम। रात में समय पर, यथा समय मतलब क्या? समय पर। रात में समय पर क्या करना चाहिए? तो सोना चाहिए। तो उत्तर लिखेंगे शयनम। अंग है प्रातः काले कीदृशः आहार आवश्यक। तो सुबह में कैसा आहार आवश्यक है? तो हल्का, ठीक ना, हल्का आहार आवश्यक है भोजन। तो हो गया नाश्ता, तो जलपानम। नेक्स्ट है दिनचर्या के अनुसार कार्य करने से क्या-क्या लाभ होते हैं? तो उत्तर लिखेंगे जीवन को अच्छी तरह चलाने और स्वस्थ रहने के लिए दिनचर्या का महत्व है। नियम पूर्वक जीवन यापन करने वाले दीर्घायु होते हैं, उनका आयु न ज़्यादा होता है किनके तुलना में, जो दिनचर्या के अनुसार काम नहीं करते हैं। जैसे दिन में सोते हैं, ठीक है ना, शाम में सोते हैं, इस तरह से। सिक्स है कुष्ठात उचितम पदम चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। कुष्ठात मतलब क्या? ब्रैकेट से। तो कुष्ठ से उचित पद चुनकर रिक्त स्थानों को भरें। तो ब्रैकेट में दो को दिया हुआ तो उसी से भरना। ठीक है, क्या है आहार डैश इति वर्तते। आहार क्या है? भोजन है। तो आहार भोजन है तो लिख, तो भोजनम हो जाएगा। ख है नियमानाम पालनेन मानव जीवनम डैश भवति। बोला गया नियमों के पालन करने से, ठीक है, नियमों के पालन करने से मानव जीवन डैश होता है, तो क्या होता है? सुखी होता है, तो हो जाएगा सुखमयम। नेक्स्ट है आगे ग दिवसे यथा कालम डैश निर्धारित निर्धारितम कार्यम करणीयम। बोला गया दिन में सही समय पर निर्धारित कार्य करना चाहिए, तो किसका निर्धारित कार्य करना चाहिए? अपना, तो हो जाएगा स्वकीयम। घ है अनेन शरीरम मनश्च डैश जायते। बोला गया इससे शरीर और मन, इससे शरीर और मन क्या होता है? स्वस्थ होता है, तो हो जाएगा स्वस्थ। ठीक है, स्वस्थ। किससे? अनेन मीन्स होता है इससे, इससे मतलब किससे? ये जो लाइन है ना, ये जो वाक्य है, ये चैप्टर से दिया हुआ था। इसके पहले दिया हुआ था कि अगर हम लोग घूमते हैं समय पे, शाम में थोड़ा टहलते हैं, तो इससे क्या होता है? शरीर मन और मन क्या होता है? स्वस्थ होता है। अंग है रात्रो यथा समयमम, यथा समयमम शयनम डैश। तो बोला गया रात में निश्चित समय पर आ, सोना क्या होता है? उचित होता है, तो हो जाएगा उचितम। अच्छा है, चलो यहाँ देखिए बहुभोजनम डैश जायते, बहुभोजनम डैश जायते, ज़्यादा भोजन करना डैश होता है, तो क्या होता है? हानिकारक होता है, तो उत्तर लिखेंगे हानिकारकम।
सेवन है निम्नलिखित पदानाम द्विवचनम लिखत, मतलब निम्नलिखित पदों का द्विवचन लिखें। एक वचन है और ये द्विवचन लिखना है। जैसे एक दिया हुआ यथा में होता जैसे, तो अस्ति का अस्तः दिया हुआ, इसी तरह होगा। भवती में होता है, पठामी में पढ़ता हूँ, गायती में गाता है या गाती है, खदामी मतलब खाता हूँ, पिबती मतलब पीता है या पीती है, फलम मतलब फल होता है, गच्छसी ये किसके लिए लगता है, सी लगता है तुम के लिए, जैसे तुम गच्छसी तुम जाते हो, तो गच्छसी हो, गच्छसी हो गया जाते हो। तो देखिए हिंदी तो बता दिए समझने के लिए। तो देखिए भवती को हो जाएगा भवता, जैसे होता है ना ती तह अंति सी थ थ आमी आवह आमह, तो वही है ती की जगह तह लगा दिए, आमी के जगह आवह लगा दिए। उसके बाद यही है ती तह अंति, तो ती की जगह तह लगा दिए, द्विवचन चाहिए, आमी आवह, ती की जगह तह। और फलम फले फलानी होता है, तो फलम मतलब एक फल, फले मतलब दो फल, गच्छसी तो सी थ, ठीक है थ होता है तो सी और की जगह थ रख दिए। एट है संधि कुरुत, ठीक है संधि करें जोड़ें, तो हिम प्लस आलय तो क्या हो गया हिमालय हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए आपको बताते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, इसको थोड़ा जूम करते हैं। हिम प्लस आलय तो हो जाएगा हिमालय। कैसे हुआ, ये जो माँ है ना माँ, माँ को तोड़ेंगे तो क्या आधा माँ और अ बनेगा, ठीक है। तो ये जो अ है और ये आ है मिलके क्या हो जाता है आ हो जाता है, है ना, माँ के बाद जो आ है। इसी तरह प के बाद जो अ है, जैसा अभी बताया प है पूरा प तो आधा प और अ होगा, ठीक है। तो ये जो अ है और ये आ है तो आ बन गया, ठीक है, अल्पाहार। ग है उसी तरह ये ग भी बनेगा इसी नियम पे, च प्लस अपि तो चापी, परम प्लस अर्थ, तो ये जो अ है म के बाद और ये अ है तो अ और आ, अ मिलके क्या हो गया आ हो गया, देखिए म के बाद आ है तो परम प्लस अर्थ तो परमार्थ, ठीक है। और देखिए ये यह के बाद जो आ है और ये आ, तो अ क्या बोलते हैं आ और ये आ मिलके क्या बन गया आ बन गया, ठीक है। ये सब नियम है संधि करने के। तो विद्या प्लस आलय तो हो गया विद्यालय, ठीक है। इसी तरह ये देखिए पूर्व, पूर्व में क्या अंत में अ है, ठीक है, और ये उ, अ और उ मिलके बन जाता है ओ, समझे। तो यहाँ पर ओ है, ठीक है, र तो यहाँ पर है, तो क्या हो गया पूर्व प्लस उत्तरम यानी पूर्वोत्तरम, ठीक है। ये क्या आ है और ये अ है, तो आ और अ मिलके बन जाता आ। तो क्षुधा, क्षुधा प्लस अनुसारेन यानी क्षुधानुसारेन, ठीक है, यहाँ पर देखिए त के बाद क्या अ है और ये आ है, तो अ प्लस आ आ होता है, तो युक्त प्लस आहारा हो गया युक्ताहार। तो आपको नियम भी बता दिए। नाइन है, अधोलिखितान शब्दान अर्थान लिखत, नीचे लिखे गए शब्दों का अर्थ लिखिए, अर्थ लिखना है। तो ये अर्थ कैसे होगा ये आप याद कर लीजिएगा, तब एग्जाम में लिख पाइएगा। देखिए क्रियाकलाप यानी गतिविधि, बुद्धि कार्यानि मतलब बुद्धि के द्वारा किए जाने वाले कार्य, ब्रह्म मुहूर्ते यानी सूर्योदय से पूर्व के समय में, द्रव्यानि यानी सामान। ठीक है, नेक्स्ट है मध्याह्न यानी दोपहर का समय, पाद प्रक्षालनम यानी पैर धोना, स्वास्थ्यकरम यानी स्वास्थ्यकर यानी स्वास्थ्य के लिए जो अच्छा होता है उसको स्वास्थ्यकर बोलेंगे। ईश वंदनम यानी भगवान की स्तुति, भगवान की प्रार्थना, चाल्प जीवनम यानी अल्पायु, कम आयु। टेन है सुमिलनम कुरुत, सही मिलान करें। इधर पद दिया हुआ और इधर विपरीतार्थिक शब्द दिया हुआ है ना, उल्टा। ठीक है, सुखमयम का क्या हो गया दुखमयम, परकीयम, ठीक है, परकीयम इसका दूसरा का होता है, दूसरा का तो अपना हो जाएगा तो सबकीयम। नियम का क्या हो जाएगा अनियम, अ लग जाता है ना तो उल्टा हो जाता है, अ में होता नहीं। शक्ति तो अशक्ति, उचितम तो अनुचितम, लाभकारकम यानी क्या हानिकारकम, ये लाभकारी है तो ये हानिकारक है। तो ये हो गया पूरा कंप्लीट। नेक्स्ट है इलेवन नंबर, देख लेते हैं इलेवन नंबर। इलेवन नंबर है एतेषु किम सत्यम असत्यम वा लिखत, लगे इनमें सत्य या असत्य लिखिए। ठीक है, सत्य या असत्य, जो सही है वो सत्य है, जो गलत है असत्य है। तो कह है पौष्टिक आहार आवश्यक वर्तते, पौष्टिक आहार आवश्यक है, तो ये सही है, तो इसमें भरेंगे सत्यम। इसी तरह चलिए आपको सारा बताते हैं। देखो उत्तरानी यानी उत्तर, ये तो बता दिए सत्यम हो गया। रात्रो यथा समयमम शयनम उचितम, तो रात में निश्चित समय पर सोना सही है, तो सही बात है, तो सत्यम। बहुभोजनम लाभकारकम जायते, ज़्यादा भोजन करना लाभकारी होता है, तो गलत है, तो असत्यम। प्रातः काले जलपानम अल्पाहारः वा आवश्यक भवति, ठीक है, प्रातः काल में नाश्ता या थोड़ा भोजन आवश्यक होता है, तो सही है, सुबह में थोड़ा भोजन करना चाहिए, तो जिसको ब्रेकफास्ट बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है, और हिंदी में जलपान, ठीक है।
तो सत्यम हो गया। अल्प भोजनम स्वास्थ्यकरम भवति, ठीक है, थोड़ा भोजन करना स्वास्थ्यकर होता है, ठीक है, स्वास्थ्य के लिए क्या होता है, लाभदायक होता है, तो सही बात है सत्यम। च प्रातः काले सूर्योदयात् पूर्वमेव जागरणम उचितम, बोला गया सुबह में सूर्योदय से पहले ही जागना उचित होता है, तो उचित होता है तो हो जाएगा सत्यम। तो देखिए लिखा हुआ स्वयं काले शयनम लाभकारकम भवति, शाम में सोना लाभकारी होता है, तो गलत है, तो हो जाएगा असत्यम। ठीक है, इस प्रकार से पूरा चैप्टर समाप्त होता है। Thanks for watching.